आज हम लोग सीखेंगे aloo paratha और टमाटर की चटनी बनाना। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। जो लोग को aloo paratha नहीं बनाने आता है ना, बैचलर लोग का बहुत सारा कंप्लेन रहता है, तो चलिए उसी को सोल्यूशन करते हैं आज। हेलो फ्रेंड, मैं प्रियंका PRIYANKA DCV YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप लोग को दिल से शुक्रिया अदा मुझे इतना प्यार और सपोर्ट देने के लिए और अपना इंपॉर्टेंट टाइम देके मेरा वीडियो देखने के लिए। तो आज का वीडियो बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि जिन लोगों को आलू का पराठा बनाने नहीं आता है, बहुत प्रॉब्लम होता है, आलू का पराठा फूट जाता है, फूलता नहीं है, क्रंची नहीं बनता है, सारा प्रॉब्लम सॉल्व होगा। इसके लिए पहले हम चटनी बना लेते हैं। चटनी के लिए सरसों का तेल डालेंगे, उसमें डालेंगे इस तरीके से कटे हुए टमाटर। टमाटर को आपको दो भाग में कट कर लेना है और सारे टमाटर को इस तरीके से तेल में रख देंगे। आप यहाँ पे घी में भी रख सकते हैं, आपका चॉइस है जिस जिस तरीके से आप इसे फ्राई करना चाहते हैं। यानी हल्का से इसको हमें बस भुनना है, ज्यादा कुछ नहीं करना है। रोस्टेड करने के लिए हम इस तरीके से चटनी का इस्तेमाल कर रहे हैं और ये चटनी जो है ना आपको aloo paratha के साथ इतना ज्यादा टेस्टी लगता है कि यकीन मानिए आपको बहुत ज्यादा पसंद आने वाला है। जैसे ही एक साइड से ये पक जाएगा, इसके बाद दूसरी साइड से इसको पलट देंगे। किसी भी चम्मच की सहायता से या चाकू की सहायता से आप इसको पलट दीजिए। और इसके बाद पलटने के बाद इसमें डाल देंगे मिर्च, हरी वाली मिर्च तीखा के लिए। अगर ज्यादा स्पाइसी खाना पसंद करते हैं तो लाल वाला भी मिर्च का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद डाल देंगे 10 से 12 लहसुन की कलियां छील के, उसके बाद सबको अच्छे से भून लेंगे। भुनना हमें बस 2 से 3 मिनट तक, इससे ज्यादा बिल्कुल भी नहीं भुनेंगे। और ये देखिए लगभग भुन के तैयार ही हो गया, थोड़ा सा और इसको रोस्ट कर लेते हैं। ये देखिए कितने अच्छे से ये भुन के तैयार हो गया है। तो अब इसे निकाल लेते हैं और इसे पीस लेते हैं। तो हमारा चटनी लगभग बन के तैयार हो जाएगा। और ये चटनी बनाना बहुत ही आसान है। जिस तरीके से हम आपको बता रहे हैं, अगर उस तरीके से ये चटनी आप बनाते हैं तो परफेक्ट तरीके से आपका चटनी बन के तैयार होता है और बहुत ज्यादा थिक भी बनता है और बहुत ज्यादा टेस्टी भी बनता है। आप इसे डोसे के साथ, aloo paratha के साथ और इस तरीके से दाल चावल के साथ भी खा सकते हैं। और ये देखिए यहाँ पे हमारा चटनी बनके तैयार हो गया। अब इसमें डाल देंगे नमक स्वाद अनुसार। आप यहाँ पे सफेद वाला नमक और काला नमक दोनों का इस्तेमाल कर सकते हैं या सिर्फ सफेद वाला भी नमक इसमें डाल सकते हैं। इसको मिक्स कर देंगे और ये देखिए कितना लजीज हमारी चटनी बनके तैयार हो गई है। तो चलिए अब आलू को फ्राई कर लेते हैं। तो आलू को फ्राई करने के लिए आपको रखना है कढ़ाई, उसमें डालना है यहाँ पे जीरा थोड़ा सा, सरसों का तेल डालने के बाद और जीरा जैसे ही चटक देगा डाल देंगे प्याज कटा हुआ, एक प्याज लिए। प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक हमें भुनना है। तो ये देखिए यहाँ पे हम प्याज डाल दिए हैं और प्याज को अच्छे से भून लेंगे हाई फ्लेम पे। हाई फ्लेम पे प्याज को भुनने में एक मिनट लगता है, इससे ज्यादा बिल्कुल भी नहीं लगता है। जैसे ही प्याज का हल्का सा कलर हमें चेंज लगने लगेगा, इसमें डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। आप ये देखिए अदरक लहसुन हरी मिर्च को हम दरदरा कूट लिए थे, इसको पीसे नहीं है बिल्कुल में ही, दरदरा ही आपको कूटना है। इसे डालने के बाद जैसे ही अच्छे से भुन जाएगा, इसमें डाल देंगे एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच भर के धनिया पाउडर। और सबको डालने के बाद थोड़ा सा डालेंगे गरम मसाला। जो गरम मसाला आप खाना पसंद करते हैं ना वो डाल सकते हैं। यहाँ पे हम किचन किंग मसाला का इस्तेमाल कर रहे हैं। और थोड़ा सा पानी डाल देंगे। आप पूछिएगा पानी क्यों, पानी इसलिए डाल रहे हैं ना कि ताकि मसाला हमारा भुनने में मदद मिलेगा और मसाला बहुत अच्छे से भुन के तैयार हो जाएगा। और आप लोग से एक ही रिक्वेस्ट रहता है, वीडियो पसंद आने पे वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। तो और ये देखिए मसाला हमारा कितने अच्छे से भुन गया है। अब इसमें थोड़ा सा और पानी डाल देते हैं ताकि मसाला और भी अच्छे से भुन जाए। सूखा मसाला होता है, ड्राई मसाला, तो भुनने में थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है, इसलिए पानी का इस्तेमाल कर रहे हैं। इसके बाद डाल देंगे आलू को मैश करके। तो आलू पहले से हम छील के मैश कर लिए थे और सारे आलू को डालने के बाद मसाला के साथ भून लेंगे।
ज़्यादा देर तक नहीं भुनना है, तीन मिनट तक भुनेंगे हाई फ्लेम पे, हाई टू मीडियम फ्लेम पे, ताकि सारा मसाला का फ्लेवर जो है ना आलू में चला जाए और हमारा जो आलू का फीलिंग होता है ना वो बिल्कुल ड्राई होना चाहिए। अगर ज़्यादा गीला रहेगा तो इसका हम पराठा या समोसा कुछ भी बनाते हैं ना तो वो चिपचिपा बनता है अच्छा नहीं बनता है। उसके बाद हम डाल देंगे यहाँ पे धनिया पत्ता जिसको हम काट के रखे थे। और ये देखिए हमारा आलू का जो फीलिंग है बहुत ही अच्छे से aloo paratha का तैयार हो चुका है, बहुत ही टेस्टी लग रहा है देखने में भी और खाने में भी। तो इसके बाद अब यहाँ पे हम लेंगे आटा। आटा का लोई बनाएँगे। लोई बनाने के बाद इस तरीके से रोटी बना लेंगे। तो आपको आटा कैसे गुथना है, आटा गुथने का बहुत सारा वीडियो आप लोग के साथ शेयर किए हैं, इसलिए नहीं कर रहे हैं, आप जाके देख सकते हैं। इसके बाद एक एक रोटी आपको बना लेना है। जिस साइज़ का आप रोटी बनाते हैं ना, बिल्कुल उसी साइज़ से आपको रोटी बनाना है। रोटी बनाने के बाद बीच में आपको आलू का फीलिंग रखना है इस तरीके से, जैसे हम आपको दिखा रहे हैं, बिल्कुल वीडियो में देखे तरीके से रखिएगा। और उसके बाद आपको एक रोटी और ऊपर से प्रेस कर देना है। इससे ये होगा कि जिन लोगों को aloo paratha बनाने नहीं आता है, aloo paratha फूलता नहीं है, क्रंची नहीं बनता है, बीच से फूट जाता है ना, सारा प्रॉब्लम आपका खत्म हो जाएगा। बहुत सारे बैचलर लोग मुझे कमेंट करते हैं कि aloo paratha बनाने का ऐसा वीडियो बनाइए कि बताइए कि जिससे हम लोग बहुत ही आसानी से बना सके, ताकि हमें कोई प्रॉब्लम भी ना हो बनाने में। तो इस वीडियो को देखने के बाद हंड्रेड परसेंट आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला है और बहुत ही आसानी से आप बना लीजिएगा। इसके बाद हम लेंगे एक पैन या कढ़ाई या तवा जिसमें भी आप सेकना चाहते हैं। उसके बाद आप इसको पहले हाई फ्लेम पे रख दीजिए और हाई फ्लेम पे एक सेकेंड, दो सेकेंड के बाद इसको दूसरे साइड से पलट के उसके बाद दूसरे साइड से इसको सेक लीजिए। तो हम आपको दिखाते हैं जिस तरीके से वीडियो में उसी तरीके से आपको करना है। तो ये देखिए दूसरे साइड से इसको हम पलट देंगे और कितना प्यारा से इस पे कलर आया है। यहाँ पे आप घी या सरसों का तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। हम सरसों का तेल का इस्तेमाल कर रहे हैं, अगर आप चाहें तो घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद इस तरीके से डालने के बाद तेल को अच्छे से इसको फैला देंगे और उसके बाद दूसरी साइड पलट के दूसरी साइड भी इसी तरीके से तेल लगा लेंगे। और ये देखिए कितना प्यारा कलर आया है। अगर इस तरीके से आप पराठा बनाते हैं ना तो यकीन मानिए हंड्रेड परसेंट आपको पराठा बनाना बहुत ही आसान लगने लगेगा और हर समय आप बनाइएगा। क्योंकि बहुत सारे लोगों के साथ प्रॉब्लम होता है कि पराठा अच्छा नहीं बनता है, पर इस तरीके से रोटी तो गोल बन सकता है ना, रोटी बनाना तो हर किसी को आता है। बस रोटी बनाइए, रोटी गोल भी नहीं बन रही है, कोई टेंशन नहीं है, रोटी बना लीजिए। रोटी बनाने के बाद आप इसको थाली या कटोरी की सहायता से दो दो साइड में कट कर लीजिए और उसके बीच में आलू का फीलिंग रखिए। इस तरीके से हल्का सा चकला और बेलन से बेल दीजिए तो हमारा जो आलू का पराठा बनके तैयार हो जाता है। और ये देखिए इसको अच्छे से दबा दबा के दोनों साइड से सेक लेंगे क्रंची होने तक। और देखिए कितना क्रंची हमारा aloo paratha बनके तैयार हो गया। तो चलिए इसे सर्व भी कर लेते हैं। और देखने में लग रहा है ना टेस्टी और यम्मी आ रहा है मुँह में पानी। तो आप सब भी आ जाइए खाने के लिए। चलिए हम अपना थाली तैयार करने। तो ये देखिए हमारा aloo paratha और टमाटर की चटनी कितनी टेस्टी लग रही है। वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और अपने PRIYANKA DCV यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। नेक्स्ट आपको कौन सा रेसिपी का वीडियो देखना है वो भी कमेंट करके बताना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।